करवाचौथ पर पत्नी ने अपने पति की सलामती के लिए खुद पुलिस को फोन कर बताया कि उसका कातिल पति घर पर है और उसे surrender करना है। इतना ही नहीं, महिला ने पुलिस से कहा कि मारना मत, आज करवाचौथ है, मैंने अपने पति के लिए व्रत रखा है। दरअसल बीते उन्नीस अक्टूबर को दिल्ली के najafgarh इलाके में मां बेटी को गोली मारी गई थी। इस हत्याकांड को लेकर पुलिस ने आरोपी राजीव गुलाटी को गिरफ्तार कर लिया है। रविवार को dwarka D C P Shankar Chaudhary joint C P के साथ गश्त कर रहे थे, तभी फोन पर मिली सूचना के आधार पर वह खुद आरोपी के घर पहुंचे। dwarka डीसीपी शंकर चौधरी से महिला ने फोन कर कहा कि आज करवाचौथ है, मैंने अपने पति के लिए व्रत रखा है, गोली मत मारना। वहीं बताया जा रहा है कि हत्यारे राजीव गुलाटी ने एनकाउंटर के डर से surrender किया। राजीव ने अपने पत्नी से सौ नंबर पर फोन करवाया और बताया कि वो अपने घर पर है और उसे surrender करना है। फोन पर मिली जानकारी के मुताबिक dcp dwarka shankar chaudhary खुद कॉलर पकड़कर आरोपी राजीव गुलाटी को घर से बाहर लाए। कैलाश नाम की महिला का मुंह खोलकर दो गोली मारी गई थी, जिससे उनकी मौके पर ही मौत हो गई थी। वहीं कैलाश की बेटी को भी चार गोली मारी गई थी, जो अस्पताल में जिंदगी और मौत की जंग लड़ रही है। मृतक कैलाश राजीव गुलाटी की ताई थी। डीसीपी dwarka ने पूरे जिले में अपराधियों की धरपकड़ के लिए ऑपरेशन वर्चस्व चला रखा है।